हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज है 30 सितंबर, महीने का आखिरी दिन है और दो से तीन दिनों में मैं आप लोगों को सितंबर मंथ का ये जो मंथली वीडियो है करंट अफेयर का ये प्रोवाइड करा दूंगी। ठीक है, चलिए 30 सितंबर का करंट अफेयर शुरू करने के पहले हम रिवीजन कर लेते हैं। कल हम लोगों ने कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़े थे कि दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2020 का जो है ये मिलेगा आशा पारेख को। स्वच्छ टाइकॉथन प्रतियोगिता की शुरुआत आवास और शहरी मंत्रालय ने की है। विश्व रेबीज दिवस 28 सितंबर को मनाया जाता है। आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार उत्तर प्रदेश ने जीता है। अभी हाल ही में चंद्रमा पर चेंज साइट वाई नामक लूनर क्रिस्टल और परमाणु ऊर्जा स्रोत की खोज की है चाइना ने। अभी हाल ही में मीना कंडासामी इन्होंने हरमन केस्टन पुरस्कार जीता है। सुप्रीम कोर्ट ने ताजमहल के 500 मीटर के एरिया में कोई भी कमर्शियल एक्टिविटी करने से रोक लगा दी है। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में कैलेंडर वर्ष में सबसे अधिक टी ट्वेंटी मैच जीत के मामले में भारत ने पाकिस्तान को पीछे छोड़ा है। भारत के अगले सीडीएस अनिल चौहान बन गए हैं। ये सभी क्वेश्चंस हम लोगों ने कल पढ़ लिए थे। देखिए, आज का ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, ऐसे स्टूडेंट जो मुझसे khan sir के एप्लीकेशन में पढ़ रहे हैं और यदि ये वीडियो आप मॉर्निंग में देख रहे हैं, लगभग आठ नौ बजे के आसपास भी यदि देख रहे होंगे तो एक जानकारी दे दूं, कल साइंस एंड टेक्नोलॉजी का वीडियो थोड़ा लेट अपडेट हुआ था। जिन्होंने नहीं देखा है एप्लीकेशन पर, आज बीपीएससी एग्जाम देने से पहले एक नजर डाल लीजिएगा और यदि नहीं देख पाए हैं तो पीडीएफ तो जरूर पढ़ लीजिएगा। कल लास्ट में साइंस एंड टेक्नोलॉजी और अवार्ड दोनों वीडियो मैंने अपडेट कर दिया था। थोड़ा सा बिजी शेड्यूल था इसलिए वीडियो लेट अपडेट हुआ था, उसके लिए माफी चाहूंगी। बाकी आप लोग देख जरूर लेंगे। चलिए शुरू कर लेते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में किस राज्य ने राख यानी कि जो ऐश होती है ना, इसका उपयोग करके गेंडों के लिए अबॉर्ड ऑफ द यूनिकॉर्न नाम से एक स्मारक बनाया है? तो ये भी हाल ही में बनाया गया है असम सरकार के द्वारा। मतलब कि काजीरंगा नेशनल पार्क में जले हुए जो सींग है, जो किसके सींग, तो गेंडों के सींग, इसके राख से बन करके ये स्मारक तैयार हुआ है। स्मारक में इसमें एक मादा है, वयस्क मादा है और एक इसमें नर है और एक ये बच्चा आपको दिखाई दे रहा है, है ना। तो इसके प्रतीक के रूप में ये स्मारक है जो कि बनाया गया है। यहाँ लगभग 2500 राइनो हॉर्न जलाए गए थे। आपको मालूम है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान एक सींग वाले गेंडे के लिए फेमस है, ये तो काफी बार मैं आप लोगों को बता ही चुकी हूँ। तो यहाँ से ना आज मैंने देखिए ऑप्शन ना कैसे रखे हैं, असम, मेघालय, मणिपुर और मिजोरम। तो यहाँ से कुछ आज हम एक्स्ट्रा फैक्टर डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। अच्छा, पूर्वोत्तर भारत का कभी डिस्कशन आता है ना तो मैं आप लोगों को अलग अलग बताती हूँ। कभी असम का डिस्कशन कर लिया हम लोगों ने, कभी मणिपुर का, कभी अन्य किसी स्टेट का। लेकिन थोड़ा सा आज यहाँ से हम एडिशनल जानकारी जानने की कोशिश करेंगे, ठीक है। <clears throat> देखिए ये है ना पूर्वोत्तर भारत का राज्य। पूर्वोत्तर भारत के राज्य में अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, चार ये याद रखिए, चार ये सीक्वेंस इसलिए मैंने बताई क्योंकि यही जो चार राज्य हैं ये किससे सीमा साझा करते हैं, तो ये म्यांमार से सीमा साझा करते हैं। इधर से म्यांमार लग जाता है। एक अराकान योमा पर्वत है, इसकी विक्टोरिया चोटी से अलग होते हैं। हालांकि म्यांमार का कभी डिस्कशन आएगा तो वह मैं बता दूंगी। तो यहाँ से अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, ठीक है, चार ये हो गए। फिर चार यहाँ से याद रख लीजिए। पांचवा यहीं से शुरू करते हैं, चलिए त्रिपुरा, छठवां मेघालय, सातवां असम, ठीक है। अब आठवां राज्य इसमें सिक्किम को शामिल करिए। तो पूर्वोत्तर भारत में ये तो आते हैं, लेकिन यदि सेवन सिस्टर की मैं बात करूं तो इसमें सिक्किम नहीं आता है। यहाँ स्पष्ट अलग से लिख देती हूँ तो आप अच्छे से समझ पाएंगे। जो सतबहिनी के नाम से या सात सेवन सिस्टर के नाम से जो स्टेट है इसमें सिक्किम शामिल नहीं है, बाकी के जो सात राज्य हैं ये इसमें शामिल हो जाएंगे, ठीक है। हालांकि देखिए भारत के अंदर ना पहले क्या है कि इन पूर्वोत्तर भारत के राज्यों को उतना ध्यान नहीं दिया जाता था, चाहे यहाँ डेवलपमेंट की बात हो, चाहे किसी भी तरह के मुद्दे होते हैं ना। पूर्वोत्तर भारत में भी हाल ही के दिनों में आप लोगों ने देखा होगा असम में इतनी भीषण बाढ़ आई थी, मतलब कि क्या ही कहें, लेकिन मीडिया वालों ने उसे कवर नहीं किया था। मीडिया किस न्यूज़ को कवर कर रही थी आप बेहतर तरीके से जानते हैं। तो यहाँ के मुद्दे ना दब के रह जाते हैं। हालांकि 1996 में यानी कि वर्ष 1996 में केंद्र सरकार के द्वारा यहाँ new initiative for north eastern region नाम से, मतलब कि पूर्वोत्तर भारत के विकास पर यहाँ जोर दिया गया और ये भी निर्धारित किया गया कि केंद्र सरकार के जितने भी मंत्रालय हैं और विभाग हैं इसके बजट का कम से कम 10% ये पूर्वोत्तर राज्यों के विकास के लिए सुरक्षित किया जाना चाहिए। फिर उसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी सत्ता में आए, उसके बाद से आप लोगों ने देखा होगा 2018 की ही न्यूज है। 2018 में ने यहाँ असम के डिब्रूगढ़ को अरुणाचल प्रदेश से कनेक्ट करने के लिए ब्रह्मपुत्र घाटी पर, मतलब कि ब्रह्मपुत्र नदी पर देश का सबसे लंबा सड़क पुल और रेलवे पुल भी आप कह सकते हैं, बोगीबिल पुल, इसका अनावरण किया गया था। और उद्घाटन किया किसने था? स्वयं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। बोगीबिल का डिस्कशन आया तो फिर से रिलेट कर पाओगे आप लोग। भारत में सबसे लंबी क्रूज सर्विस, लगभग 4000 किलोमीटर से भी लंबी क्रूज सर्विस की शुरुआत होने जा रही है, जो कि उत्तर प्रदेश के बनारस से कनेक्ट करेगी बोगीबिल को, ठीक है। असम की राजधानी हो जाएगी दिसपुर। मुख्यमंत्री सर्वानंद सोनोवाल, माफ कीजिए, हेमंता बिस्वा शर्मा, हेमंता बिस्वा शर्मा मुख्यमंत्री हो जाएंगे और जगदीश मुखी ये यहाँ के राज्यपाल हो जाएंगे। कुछ शॉर्ट फैक्ट लेते हुए हम चलते हैं, असम के बारे में डिस्कशन करेंगे, साथ ही कुछ अन्य स्टेट के बारे में जो कि ऑप्शन में लिखे हैं वो मैं यहाँ से आप लोगों को बता दूंगी। तो मुख्यमंत्री हो गया, राज्यपाल हो गए, क्रूज सर्विस भी हो गया। दो फेस्टिवल आप रिलेट कर लो, एक तो अंबुबाची फेस्टिवल है जो कि यहाँ के कामाख्या देवी टेम्पल में मनाया जाता है, दूसरा बिहू फेस्टिवल आप रिलेट कर सकते हो। मेघालय में आ, मेघालय की लोकेशन मैंने दिखाई थी ना, तो यहाँ से तीन पहाड़ियां आप याद रख सकते हो। कौन कौन सी पहाड़ियां हैं? गारो, खासी, जयंतियां।
और चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल मेघालय से रिलेट कर सकते हो। मणिपुर का डिस्कशन आया है तो एन बीरेन सिंह मुख्यमंत्री हैं। राज्यपाल का नाम भी आप याद रखेंगे क्योंकि यहाँ के जो राज्यपाल है ला गणेशन, ये पश्चिम बंगाल के राज्यपाल का एडिशनल चार्ज संभाल रहे हैं, क्योंकि पश्चिम बंगाल के जो राज्यपाल थे जगदीप धनखड़, ये अब हमारे उपराष्ट्रपति बन गए हैं। अच्छा, दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक राज्यपाल हो सकते हैं, ऐसा किस संविधान संशोधन में कहा गया है? तो सातवां संविधान 1956 के तहत दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक राज्यपाल ये भी हो सकते हैं। मिजोरम की राजधानी आइजोल है। यहाँ का एक इंपॉर्टेंट फेस्टिवल काफी दिनों से हम लोगों ने डिस्कशन नहीं किया है, चाप चार कुट फेस्टिवल। अगला प्रश्न है, पहली बार टीम वर्ल्ड ने यूरोप को हरा करके लेवर कप 2022 जीता है। लेवर कप ये इंग्लैंड के शहर में आयोजित किया गया था। <clears throat> एक सेकंड रुकेंगे, थोड़ा पानी पी लूं मैं। <clears throat> टेनिस से रिलेटेड ये कप है जो कि अभी हाल ही में आयोजित किया गया था लंदन में, और इसमें कि टीम वर्ल्ड ने टीम यूरोप को हरा करके पहली बार लेवर कप है कि जो अपने नाम कर लिया है। इसका पहला संस्करण 2017 में खेला गया था और अभी जो खेला गया है इसका ये पांचवा संस्करण है। लेवर कप यूरोप और टीम वर्ल्ड के बीच की एक अंतरराष्ट्रीय इंडोर हार्ड कोर्ट प्रतियोगिता है। अच्छा, मैंने टेनिस से रिलेटेड कुछ आपको कब बताए थे, फेड कप बताया था, ये महिलाओं का टेनिस है, लेकिन इसका नाम बदला गया था, बिली जीन किंग कप किया गया था। और पुरुषों का जो टेनिस है डेविस कप, स्कॉटलैंड, तो स्कॉटलैंड से ग्लासगो आप लोगों को याद ही होगा। ग्लासगो में COP 26 conference of parties 26 का आयोजन किया गया। लिवरपूल ये भी इंग्लैंड में है, लेकिन ना इसे अभी हाल ही में यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट से हटा दिया गया था। क्यों हटाया गया था? क्योंकि इसका प्रॉपर मैनेजमेंट नहीं कर पा रही थी। लंदन टेम्स नदी के किनारे बसा हुआ है। और बर्मिंघम ये भी इंग्लैंड का शहर जहाँ भी हाल ही में कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 संपन्न हुए हैं। पदक तालिका में भारत चौथे स्थान पर था, इसमें टॉप पर कौन था? ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल द्वारा किस इंटरनेशनल एयरपोर्ट को एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया? तो इसमें से जो के सॉरी कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, ये कहाँ स्थित है? ये केरल में स्थित है। इसे अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मतलब कि सर्विस क्वालिटी के क्षेत्र में यदि देखा जाए, यानी कि यात्रियों को सबसे ज्यादा संतुष्ट करने में ये एयरपोर्ट सफल रहा है और इसे सर्विस क्वालिटी अवार्ड से सम्मानित किया गया है। कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट से आप ये रिलेट कर सकते हो कि 100% सौर ऊर्जा से संचालित जो विश्व का पहला एयरपोर्ट है ये कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट ही हो जाएगा। अभी जो इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है कहाँ स्थित है? तो ये दिल्ली में स्थित है। इसने वादा किया है कि 2030 तक, यानी कि आने वाले सात से आठ सालों में ये जीरो कार्बन उत्सर्जन एयरपोर्ट बन जाएगा। भारत का पहला सिंगल यूज प्लास्टिक एयरपोर्ट भी इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी है। केम्पगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये बैंगलोर कर्नाटक में है। अभी हाल ही में इसे एशिया पैसिफिक रीजन, मतलब ये वाला जो साउथ एशिया वाला क्षेत्र है, यहाँ सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा घोषित किया गया है। वैसे पूरे वर्ल्ड का सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा ये हमाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट रहा है कतर का। कुशीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट वैसे है तो ये उत्तर प्रदेश में, लेकिन अभी पिछले ही साल इसे अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का टैग दिया गया है। पहले यहाँ केवल डोमेस्टिक फ्लाइटें चलती थी। अगला प्रश्न, चर्चे में रहा ईयान चक्रवात के कारण किस देश ने आपातकाल लगाया है? इसमें से जो क्यूबा है, लोकेशन भी दिखा दूंगी, यहाँ भी हाल ही में ईयान चक्रवात के कारण आपातकाल है जो कि लगा दिया गया है। <clears throat> 205 किलोमीटर प्रति घंटे से, फिर मैं कहूंगी कि स्पीड तो आपसे नहीं पूछी जाएगी। ऐसे क्वेश्चन है ना जो ज्योग्राफी के सवाल बनते हैं करंट के, इसमें चक्रवात उससे रिलेटेड कंट्री ही पूछी जाती है। तो ये बेसिक यदि आप देखें, ये नॉर्थ अमेरिका है, ये साउथ अमेरिका है, बीच में सेंट्रल अमेरिका और ये कैरिबियाई क्षेत्र है, है ना। यही एक छोटी सी कंट्री है जिसे आप क्यूबा के नाम से जानते हैं। अच्छा, बेसिक जीके में आप लोगों ने ये तो बिल्कुल पढ़ा होगा कि विश्व में चीनी का कटोरा किसे कहा जाता है। भारत में तो आप जानते हैं उत्तर प्रदेश को कहा जाता है, लेकिन विश्व में यदि पूछा जाए तो ये क्यूबा को ही कहा जाता है। इसकी कैपिटल हो जाएगी हवाना, करेंसी हो जाएगी क्यूबन पेसो। 2021 में यहाँ का लून प्रोजेक्ट चर्चे में था। लून प्रोजेक्ट अच्छे से बता चुकी हूँ आप लोगों को मैं, है ना। चलिए, यदि नॉर्थ अमेरिका के मैप में देखेंगे तो ऊपर में कनाडा है, फिर यहाँ यूएसए है और फिर यहाँ मैक्सिको है। इतना बेसिक आप लोगों को मालूम है। कनाडा में बीते 50 सालों में आपातकाल कभी नहीं लगाया गया था, जो आपातकाल, अच्छा यहाँ क्यों मैं लिख रही हूँ, यहाँ लिखूंगी तो और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन नहीं दे पाऊंगी। लोकेशन बता दी। अब ऑप्शन से यदि हम डिस्कस करें, कनाडा में अभी हाल ही में 50 साल के इतिहास में पहली बार इमरजेंसी लगाई गई थी, राजनीतिक गतिरोध के चलते लगाई गई थी प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो के द्वारा। अमेरिका, अमेरिका का जो शहर है न्यूयॉर्क, यह भी हाल ही में पोलियो वायरस के कारण इमरजेंसी लगा दी गई है। और ब्रिटेन क्लाइमेट इमरजेंसी लागू करने वाला दुनिया का पहला देश है। रिसेंटली इसने रेड अलर्ट जारी किया है क्योंकि यहाँ जो तापमान है ये 42 डिग्री के आसपास पहुंच गया था, जिसके कारण ब्रिटेन ने दो महीने पहले रेड अलर्ट लगाया था। अब चलिए चक्रवात कुछ हम डिस्कशन करें क्या जो कि चर्चे में थे। यहाँ फिलीपींस है और फिलीपींस के पास अभी कौन सा चक्रवात हम लोगों ने पढ़ा, एक रिलेट करोगे तो नौरू चक्रवात है, यहाँ रिलेट करो शाहीन चक्रवात बंगाल की खाड़ी वाले, सॉरी ये अरेबियन सी वाले में, बंगाल की खाड़ी वाले एरिया में रिलेट करोगे तो गुलाब चक्रवात। फिर ये जापान, ये जापान है, यहाँ से आप हिन्नाम जोर चक्रवात रिलेट कर सकते हो, ठीक है।
टाइफून इसे यहाँ कहा जाता है। तो ये आप जापान वाले क्षेत्र से रिलेट कर सकते हो। अच्छा, काफी दिनों से मैंने आप लोगों को करंट यानी कि विश्व की जलधाराएं नहीं पढ़ाया है, कंफ्यूज नहीं करूंगी, केवल दो ही जलधारा यहाँ से याद कराऊंगी। ये जो इक्वेटर गुजरती है ना, भूमध्य रेखा, माफ कीजिए भूमध्य रेखा की ये मैंने गलत खींच दी है क्योंकि भारत से नहीं गुजरेगी भाई। तो भूमध्य रेखा के ऊपर में यानी कि जो अटलांटिक ओशन देख रहे हो ना आप, ऐसा आकार की आकृति में, तो ये नॉर्थ अटलांटिक है, ये साउथ अटलांटिक है। नॉर्थ अटलांटिक पर गौर करिएगा तो नॉर्थ अटलांटिक में ही यदि आप देखेंगे तो एक जलधारा बहती, गल्फ स्ट्रीम जलधारा, कुछ यहाँ पास, ये विश्व की सबसे गर्म जलधारा है। और यहाँ यहाँ से बहती हुई आती है लेब्राडोर जलधारा, जो कि विश्व की सबसे ठंडी जलधारा है। तो जहाँ गर्म और ठंडी जलधारा दोनों मिलती है तो यहाँ ग्रैंड बैंक का निर्माण करती है, जो कि मछली पालन के लिए सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। अगला प्रश्न है, किस राज्य में स्थित माधव राष्ट्रीय उद्यान में लगभग साठ साल बाद फिर से बाघों को लाया जाएगा? तो माधव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में स्थित है। अभी श्योपुर का भी डिस्कशन कर लूंगी। यहाँ के बारे में यदि मैं बात करूं तो यहाँ जो बाघ लाए जाएंगे ऐसा नहीं कि विदेशों से लाए जाने हैं। इन बाघों को पन्ना, पन्ना कहाँ है? यहाँ है। बांधवगढ़ नेशनल पार्क, बांधवगढ़ ये आपका कटनी के पास है। सतपुड़ा नेशनल पार्कों से लाया जाएगा। जो राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण है, इसने तीन राज्य राष्ट्रीय उद्यान से पांच बाघों को स्थानांतरित किया जाएगा। तीन राज्यों के राष्ट्रीय उद्यान से बाघों को यहाँ पर स्थानांतरित किया जाना है। तो पहले चरण में तीन बाघों, जिसमें कि एक नर दो मादा होंगी, इसमें शिवपुरी के माधव राष्ट्रीय उद्यान में ये लाए जाने हैं। तो पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए एनटीसीए की ये पहल यानी कि राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की ही ये पहल है। 1960 के बाद से यहाँ कोई बाघ नहीं रहा है, तो अब ये रहेगा। माधव नेशनल पार्क ये कहाँ स्थित? शिवपुरी जिले में। शिवपुरी की लोकेशन आप यहाँ देख पा रहे हैं। तो यहाँ आप एडिशनल ये याद रखेंगे कि शिवपुरी का नाम बदल करके कुंडेश्वर कर दिया गया है और इसका नाम माधव राष्ट्रीय उद्यान, इसका नाम उन्नीस सौ उनसठ में माधवराव सिंधिया के नाम पर रखा गया था और उन्नीस सौ अंठावन में इसे वैसे नेशनल पार्क को घोषित कर दिया गया था। अभी श्योपुर का लोकेशन देखोगे ना तो श्योपुर का जो कुनो नेशनल पार्क है, यहाँ नामीबिया से अफ्रीकी चीते हैं जो कि लाए गए हैं, आप लोगों को मालूम है। चलिए मध्य प्रदेश का डिस्कशन आए तो यहाँ के कुछ अन्य शहर देख लेते हैं हम जो कि चर्चे में थे। मंडला आदिवासी साक्षर जिला बना है भारत का पहला सौ प्रतिशत। यहाँ बालाघाट कहाँ गया? बालाघाट का चिन्नौर चावल जिससे जीआई टैग मिला है, सबसे ज्यादा यहाँ लिंगानुपात ना यही है, बालाघाट में सबसे ज्यादा है। होशंगाबाद का भी तो नाम बदला गया है, क्या कर दिया गया है? नर्मदापुरम किया गया है।
फिर उसके अलावा खंडवा के पास ना नर्मदा नदी पर सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट बनने जा रहा है। झाबुआ का कड़कनाथ मुर्गा 2018 में जिसे जीआई टैग मिला था। फिर भोपाल में रानी कमलापति रेलवे स्टेशन, भारत का पहला वर्ल्ड क्लास रेलवे स्टेशन। एक कोयला खदान है सिंगरौली से रिलेटेड आप लोगों ने पढ़ी होगी। इसके अलावा पन्ना के पास ये जो छतरपुर वाला क्षेत्र है, ये बक्सवाहा के जंगल के कारण चर्चे में आया था। रीवा सोलर प्लांट का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया था। 750 मेगावाट की परियोजना है। एमपीपीएससी में आपका ये सवाल बन भी चुका है। चलिए सत्या मंगला टाइगर रिजर्व यदि आप रिलेट करो, कहाँ स्थित है? तमिलनाडु में स्थित है। इसे भी हाल ही में टी इंटू टू अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। गिर वंशदा ब्लैक बक मरीन, ये आप गुजरात से रिलेट कर सकते हो। और राजस्थान का एक केवलादेव नेशनल पार्क तो आप लोगों को डेफिनेटली याद रखना है, क्योंकि यहाँ पहली बार भारत में बोमा टेक्नोलॉजी, जो अफ्रीका की बोमा टेक्निक है ना, इसका प्रयोग किया गया था। अगला प्रश्न है, कैबिनेट ने किस योजना को दिसंबर 2022 तक का विस्तार दिया है? हालांकि पहले देखो सितंबर तक का विस्तार मिला था, अब तीन महीने का और एक्सटेंशन मिल गया है प्रधानमंत्री गरीब अन्न कल्याण योजना को। ये जो योजना है ना, ये लॉकडाउन के टाइम शुरू की गई थी, जिससे कि 80 करोड़ लोग लाभान्वित हो रहे हैं। पांच किलोग्राम का मुफ्त राशन इस योजना के तहत प्रोवाइड कराया जा रहा है। हर महीने पांच किलो गेहूं या चावल और एक किलो दाल इसमें शामिल है। तो ये एक तरह की अन्य योजना है। आगामी त्योहारी सीजन को देखते हुए सरकार ने और एक्सटेंड कर दिया है अपनी इस योजना को। प्रधानमंत्री जन धन योजना, इस समय मैं आप लोगों को योजना बड़ी कवर करा रही हूँ, मेरे हिसाब से आप लोगों को काफी कुछ याद भी हो गया होगा। तो प्रधानमंत्री जन धन योजना ने अभी हाल ही में अपने आठ साल पूरे कर लिए, अट्ठाईस अगस्त 2014 से इसकी शुरुआत की गई थी। फिर यदि मैं बात करूं उज्ज्वला योजना, एक मई 2016 से इसकी शुरुआत की गई थी। कहाँ से की गई थी? उत्तर प्रदेश के बलिया से। लेकिन इसका भी सेकेंड एडिशन या सेकेंड वर्जन आप कह लें, उज्ज्वला 2.0, ये इसकी शुरुआत ना पिछले साल 2021 में की गई उत्तर प्रदेश के महोबा से। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना 8 अप्रैल 2015 में इसकी शुरुआत की गई थी। अभी इसी साल इसने अपने सात साल कंप्लीट कर लिए हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में कम दूरी पर वॉर करने वाली एयर डिफेंस सिस्टम मिसाइल, जिसका नाम है, मतलब कि इसी को आप कह सकते हैं very short, S H for short, very short range, S H O R short range, S H O R से शॉर्ट रेंज हो गया, ए से एयर, डी से डिफेंस और सी से सिस्टम। तो ये जो मिसाइल है अभी हाल ही में डीआरडीओ के द्वारा लॉन्च की गई है। और डीआरडीओ के रिसर्च सेंटर इमरत आरसीआई हैदराबाद द्वारा इसे डिजाइन और विकसित किया गया है। सफल परीक्षण कर लिया है डीआरडीओ ने। डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन इसकी फुल फॉर्म है। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है। 1958 फॉर्मेशन ईयर है। जी सतीश रेड्डी पहले अध्यक्ष थे इसके, लेकिन अब समीर वी कामत है। इसका मोटो है बलस्य मूलम विज्ञानम। डीआरडीओ ने भारत ड्रोन डेवलप की थी एलएसी वाले एरिया में निगरानी रखने के लिए। इसके अलावा सीआरपीएफ के जवानों के लिए एक निंजा, माफ कीजिए निंजा नहीं होगा, रक्षिता होगा, एक रक्षिता नाम का बाइक एम्बुलेंस ये भी डेवलप किया था। इसरो भारत की स्पेस एजेंसी 1969 में स्थापना हुई, बैंगलोर कर्नाटक में हेडक्वार्टर हो जाएगा। एस सोमनाथन इसके वर्तमान में अध्यक्ष हो जाएंगे। भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर ये बॉम्बे ट्रॉम्बे है। स्काई रूट एरोस्पेस ये हैदराबाद में स्थित भारत की प्राइवेट स्पेस एजेंसी है, मतलब कि प्राइवेट स्पेस कंपनी है, जिसने कि धवन वन नाम का एक क्रायोजेनिक इंजन का सफल परीक्षण किया था। अगला प्रश्न है, मोहम्मद बिन सलमान किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? तो रिसेंटली ये सऊदी अरब के प्रधानमंत्री बन गए हैं और इन्होंने सलमान उल सऊद का स्थान लिया है। सऊदी अरेबिया के लोकेशन ऐसे में कुछ आप बेहतर तरीके से समझ सकते हैं कि इंडिया के पर्सपेक्टिव में ये कहाँ एग्जिस्ट करती है, कुछ यहाँ पास सऊदी अरेबिया या अरब प्रायद्वीप के अंतर्गत आता है। इसकी कैपिटल हो जाएगी रियाद, करेंसी हो जाएगी सऊदी रियल। और <clears throat> श्रीलंका के जो प्रधानमंत्री हैं ये दिनेश गुणवर्धने हैं। प्रेसिडेंट कौन हो जाएंगे? रनिल विक्रमसिंघे। अभी दो दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया है कि इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी है? जॉर्जिया मेलोनी बनी है। और बांग्लादेश के जो प्रधानमंत्री हैं इनका नाम क्या है? शेख हसीना। चर्चे में भी रहती हैं, आपको मालूम है। अगला प्रश्न है, विश्व हृदय दिवस कब मनाया जाता है? तो ये हर साल 29 सितंबर को मनाया जाता है। हृदय से होने वाली बीमारियों के प्रति लोगों में अवेयरनेस लाने के लिए दिवस मनाया जाता है। इस बार की थीम थी हर दिल के लिए दिल का इस्तेमाल। 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस, राष्ट्रीय पर्यटन दिवस 25 January को। 28 सितंबर को रेबीज दिवस मनाया गया है। लुई पाश्चर की स्मृति में दिन मनाया जाता है, आप कह सकते हैं इसी डेट को, क्योंकि इसी दिन इन्होंने इसके टीके की खोज की थी। फिर 21 सितंबर को शांति दिवस और अल्जाइमर दिवस आप रिलेट कर सकते हो। अगला प्रश्न, चर्चे में रहा ऑपरेशन ऑक्टोपस किससे संबंधित है? ईडी से संबंधित है। देखिए अभी ये जो प्रवर्तन निदेशालय जिसे आप ईडी कहते हैं ये चर्चे में है, और ये जो पीएफआई है ये भी चर्चे में है। अब इसके बारे में मुझे लगता है कि थोड़ा सा टाइम लेना पड़ेगा, क्योंकि आप लोग न्यूज़ में देख रहे होंगे तो ये न्यूज़ तो छाई हुई है, और यदि आप अपने मेंस में यदि आप आंसर राइटिंग करते हैं तो मुझे लगता है कि इसे आप लोगों को अच्छे से एक्सप्लेन कर देना चाहिए। और ऐसा नहीं कि ये क्वेश्चन लास्ट में रखने लायक है, कल इसे मैं फर्स्ट में ही आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगी। थोड़ा इसके बारे में ब्रीफ जानकारी दे देती हूँ। पीएफआई है क्या?
तो इसकी फुल फॉर्म बनती है Popular Front of India. Popular Front India ये एक इंडियन मुस्लिम पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है। क्यों चर्चे में आया है? क्योंकि अभी हाल ही में भारत की जो खुफिया एजेंसी है ना, आईबी, इंटेलिजेंस ब्यूरो और रा रॉ यानी कि रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, इसने अभी हाल ही में पीआईएफ पीएफआई पर रेड डाली है। और मतलब पूरा ऐसा हुआ है कि मिडनाइट एक तरह का रेस्क्यू, रेस्क्यू नहीं कहेंगे, एक तरह का ऑपरेशन हुआ है। क्या क्या बातें निकल करके सामने आई है, हालांकि इसमें अमित शाह भी इंक्लूड थे जो पूरी प्लानिंग हुई, क्या कैसे रहा कल फर्स्ट क्वेश्चन में रख करके ये मैं आप लोगों को अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगी, कौन सी गतिविधियां यहाँ संचालित हो रही थी, सब कुछ। तो यहाँ आपको केवल मिशन का नाम याद रख लेना है, मिशन ऑक्टोपस। तो फर्स्ट लाइन पढ़े, पीएफआई के खिलाफ ऑपरेशन का कोड नेम ही परेशन लिखा है, यहाँ होना चाहिए ऑपरेशन, चलो मॉडिफाई कर दूंगी, ऑक्टोपस रखा गया है बस। अब मैं इसे एक्सप्लेन करती हूँ कल आप लोगों को चार्ट के साथ। सीबीआई का भी तो कल एक ऑपरेशन मैंने पढ़ाया था आप लोगों को, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन का, कौन सा था? ऑपरेशन मेघ चक्र। ऑपरेशन आहट इंडियन Railway से रिलेट कर सकते हो। और एयरफोर्स ने यूक्रेन में भारतीयों को निकला, निकालने के लिए ऑपरेशन गंगा चलाया था। और अफगानिस्तान में फंसे भारतीयों को निकालने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया था? ऑपरेशन देवी शक्ति। इस समय राइटिंग बड़ी बिगड़ जाती है, लेकिन आप लोग समझ जाते हैं कि मैंने लिखा क्या है, थोड़ा सा ध्यान दें। मैंने कल आप लोगों से पूछा था हमर बेटी हमर abhiyan की शुरुआत किसने की है? छत्तीसगढ़ ने। आज का सवाल है डुगोंग, भारत का जो पहला डुगोंग संरक्षण केंद्र किस राज्य में स्थापित किया गया है? इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Telegram पर जुड़ जाइए। Telegram में आप लोग लिंक नहीं पा रहे हैं तो मैं बता तो रही हूँ डेली आप लोगों को, डायरेक्ट Telegram में जाइए, वहां चैनल का नेम सर्च करना होता है ना, उसमें जाकर के सर्च कीजिए Kalyani, K A L Y A N I, जो कि मेरा नाम है, फिर मैम और पीडीएफ, मेरा चैनल आपको मिल जाएगा। लगभग सोलह हजार से अधिक स्टूडेंट वहां फॉलो कर रहे हैं, आप भी कर सकते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you so much.